हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्लास 11th कक्षा 11 का विषय political science, राजनीति विज्ञान। और राजनीति विज्ञान की जो आपकी पुस्तक है खंड ए, राजनीति विज्ञान के मूल आधार, उसकी इकाई एक का अध्याय पहला, जिसका नाम है राजनीति विज्ञान की परिभाषा, प्रकृति एवं क्षेत्र। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं हमारा अध्याय राजनीति विज्ञान। तो राजनीति विज्ञान मनुष्य स्वभाव से ही एक राजनीतिक प्राणी है। जो मनुष्य है यानी कि जो मानव है, जो इंसान है, वो स्वभाव से ही, नेचर से ही क्या है, एक राजनीतिक प्राणी है। और वह जो राज्य के बिना रहता है या तो देवता है अथवा पशु पशु है। ये कौन कहते हैं? अरस्तु कहते हैं। यानी कि मानव और जो मनुष्य है वो वो स्वभाव से ही यानी नेचर से राजनीतिक प्राणी है। और जो राज्य के बिना रहता है वो या तो भगवान है, देवता है या फिर पशु है यानी कि जानवर है। भारत के प्राचीन चिंतकों ने विद्याओं को चार भागों में विभक्त किया था, यानी कि विद्या को यानी कि ज्ञान को चार भागों में विभक्त किया था, बांटा था। त्रयी, वार्ता, आन्वीक्षिकी और दंडनीति। मानव समाज में व्यवस्था और शांति स्थापित करने को दंड नाम दिया जाता है। दंड का शास्त्रीय अभिप्राय समाज की व्यवस्था से है। दंड यानी कि सजा। सुव्यवस्थित जन समाज को ही राज कहते हैं। और सुव्यवस्थित यानी व्यवस्थित रूप से, अच्छे प्रकार से, यानी कि नियम और कानून जहाँ पे हो तो सुव्यवस्थित जन समाज को क्या कहते हैं? राज्य कहते हैं। जिस जन समुदाय में व्यवस्था या दंड स्थापित हो, शासन की सत्ता के कारण मनुष्य में शासक और शासित का भेद विद्वान हो, वही राज्य कहलाता है। यानी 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 जिस पर कोई शासन करने वाला हो और यानी कि शासन करने वाला शासक हो, जिस पर शासन किया जा रहा है वो हो, और उनके बीच में जो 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 भेद है वो विद्यमान हो, तो वो वो क्या कहलाता है? राज्य कहलाता है। जो विद्या इसका और शासन या दंड का प्रतिपादन करती है वो राजनीति शास्त्र कही जाती है। यानी कि जो विद्या, जो ज्ञान राजनीति, जो विद्या और ज्ञान शासन या दंड का प्रतिपादन करती है वो क्या कहलाती है? राजनीति शास्त्र कही जाती है। राजनीति राजनीति शास्त्र जो होता है बच्चों, या राजनीति विज्ञान से कह सकते हैं, ये ये क्या होता है? समाज विज्ञान का एक भाग है जो राज्य की स्थापना व सरकार के सिद्धांत का वर्णन करता है। अब हम देखेंगे बच्चों राजनीति राजनीति विज्ञान शब्द की व्युत्पत्ति एवं उसका अर्थ। तो राजनीति के अंग्रेजी पर्याय पॉलिटिक्स शब्द की उत्पत्ति, यानी अंग्रेजी जो राजनीति जो है उसको अंग्रेजी में पॉलिटिक्स कहते हैं, और अंग्रेजी का जो शब्द है पॉलिटिक्स, उसकी उसकी जो व्युत्पत्ति, जो उत्पत्ति हुई है वो कहाँ से हुई है?
ग्रीक शब्द के एक पॉलिस से ग्रीक ग्रीक भाषा के एक पॉलिस शब्द से हुई है, जिसका अर्थ है नगर राज्य। अर्थात नगर राज्य तथा उससे संबंधित जीवन, घटनाओं, क्रियाओं, व्यवहारों व्यवहारों एवं समस्याओं का अध्ययन अथवा ज्ञान ही राजनीति है। यानी राज्य जो होता है, नगर या राज्य जो होता है, और उससे संबंधित उसमें राज्य में जो निवास करने वाले जो लोग होते हैं और वहाँ पे जो घटनाएँ होती है, उनकी जो एक्टिविटीज, जो क्रियाएँ होती है और जो उनके जो व्यवहार होते हैं और जो उनकी समस्याएँ जो होती है और उनके सॉल्यूशन सॉल्यूशन समस्याओं को, उनकी परेशानियों को हल करने के लिए जो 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 अध्ययन किया जाता है, उसी उसी के ज्ञान को क्या कहते हैं? उसी के ज्ञान को क्या कहते हैं? राजनीति कहते हैं। अरस्तु ने राजनीति शब्द का प्रयोग इन्हीं अर्थों में किया है। आधुनिक अर्थों में राजनीतिक शब्द को, राजनीति शब्द को इन व्यापक अर्थों में प्रयुक्त नहीं किया जाता। आधुनिक समय में इसका संबंध राज्य सरकार, प्रशासन व्यवस्था के अंतर्गत समाज के विविध संदर्भों व संबंधों के व्यवस्थित एवं क्रमबद्ध ज्ञान के अध्ययन से है। यानी कि आधुनिक समय में क्या है? आधुनिक समय में इसका संबंध किससे? राजनीति विज्ञान का राज्य से, और उसमें जो जो जिसका शासन है, जिस सरकार से, और सरकार की प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार की है और किस प्रकार वो प्रशासन व्यवस्था समाज में रहने वाले या या समाज के विभिन्न वर्गों को किस प्रकार प्रभावित करती है, उन पर किस प्रकार अपना प्रभाव डालती है, उसके व्यवस्थित एवं क्रमबद्ध ज्ञान के एवं अध्ययन से है। अब हम देखेंगे बच्चों की राजनीति विज्ञान की परिभाषा है। तो राजनीति विज्ञान की परिभाषाओं को अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग शब्दों में व्यक्त किया है। तो राजनीति की जो विज्ञान की जो परिभाषा उसको दो दृष्टिकोणों में बांटा है। पहला है परंपरागत दृष्टिकोण। बच्चों, परंपरागत दृष्टिकोण को व्यवहारवादी दृष्टिकोण भी कहते हैं। तो हम देखेंगे कि परंपरागत दृष्टिकोण के अनुसार राजनीति विज्ञान की परिभाषा किस प्रकार दी गई है। परंपरागत दृष्टिकोण में राजनीति शास्त्र को चार अर्थों में परिभाषित किया गया है। पहला है राज्य के अध्ययन के रूप में, यानी परंपरागत जो दृष्टिकोण है, जो व्यवहारिक दृष्टिकोण है, वो वो राजनीति शास्त्र को क्या मानता है? राज्य के अध्ययन, यानी इसको किस किस प्रकार परिभाषित किया है? राज्य के अध्ययन के रूप में, यानी राज्य के बारे में स्टडी करनी करनी करना और राज्य के रूप में अध्ययन करना। दूसरा है सरकार के अध्ययन के रूप में, यानी कि राज्य के ऊपर जो सरकार जो जो शासन कर रही है वो। तो राज्य के अध्ययन, राज्य राज्य के अध्ययन के रूप में, सरकार के अध्ययन के रूप में और राज्य और सरकार दोनों के अध्ययन के रूप में। बच्चों, राज्य क्या होता है? राज्य एक अमूर्त इकाई होती है, यानी कि उसकी कोई मूर्त नहीं होती। और राज्य की अपेक्षा और आज्ञा को कौन मूर्त मूर्त रूप कौन देता है? सरकार देता है। तो जो आ, राज्य और सरकार दोनों के अध्ययन के रूप में, और चौथा है राज्य सरकार और व्यक्ति के अध्ययन के रूप में। यानी कि जिस प्रकार राज्य और सरकार बहुत ही महत्वपूर्ण है, उस प्रकार व्यक्ति का अध्ययन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो हमने देखा कि परंपरागत दृष्टिकोण के अनुसार, परंपरागत दृष्टिकोण ने क्या, के शास्त्रों में क्या राजनीति विज्ञान को चार अर्थों में प्रयुक्त किया है, राज्य के अध्ययन, सरकार के अध्ययन, राज्य और सरकार के अध्ययन और राज्य सरकार और व्यक्ति के अध्ययन के रूप में। अब हम देखेंगे बच्चों की राजनीति विज्ञान की परिभाषा आधुनिक दृष्टिकोण में किस प्रकार दी गई है। राजनीति शास्त्र की नवीन परिभाषाओं के संदर्भ में इसका अध्ययन निम्न रूपों में, निम्न रूपों में किया जाता है। राजनीति शास्त्र मानवीय क्रियाओं का अध्ययन है, यानी कि मानव जो क्रिया करते हैं उसका अध्ययन है, या मानव से संबंधित क्रियाओं का अध्ययन है। दूसरा है राजनीति शास्त्र शक्ति का पावर का अध्ययन है, यानी कि किसके पास कितनी पावर होगी, यानी कि जो हमारा राष्ट्रपति होता है, हमारे प्रधानमंत्री होते हैं, या हमें जो कार्यपालिका के यानी जो पुलिस वाले होते हैं या जज होते हैं, उनके पास कितनी शक्ति है। तो राजनीति शास्त्र क्या है? शक्ति का अध्ययन है। राजनीति शास्त्र राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन है कि हमारी जो राजनीतिक व्यवस्था है वो किस प्रकार की होगी, क्रमबद्ध किस प्रकार से उसका क्रम होगा। तो ये क्या है? राजनीति शास्त्र राजनीति व्यवस्था का अध्ययन है। चौथा है राजनीति शास्त्र निर्णय प्रक्रिया का अध्ययन है, यानी राजनीति शास्त्र में क्या किया जाता है? निर्णय प्रक्रिया का अध्ययन है। कुछ आधुनिक राजनीतिक विज्ञानी राजनीति विज्ञान को नीति निर्माण एवं निर्णय प्रक्रिया का अध्ययन करने वाला विषय मानते हैं। तो बच्चों हमने देखा राजनीति विज्ञान की परिभाषाएं दोनों ही दृष्टिकोण से हमने देखी है। पहला परंपरागत यानी कि व्यवहारवादी, दूसरा आधुनिक दृष्टिकोण यानी कि उत्तर व्यवहार। राजनीति विज्ञान की प्रकृति यानी कि उसका नेचर। तो राजनीति विज्ञान को कुछ जो जो वैज्ञानिक है वो कुछ तो विज्ञान मानते हैं, कुछ कला मानते हैं और कुछ विज्ञान ही नहीं, विज्ञान नहीं मानते, कुछ सिर्फ कला मानते हैं। तो हम सबके सबके पक्ष और विपक्ष सबके बारे में चर्चा करेंगे या देखेंगे। तो चलिए राजनीति विज्ञान के विज्ञान होने की हो, होने के विपक्ष में तर्क, यानी कुछ जो विद्वान हैं वो राजनीति विज्ञान को विज्ञान नहीं मानते हैं और उन्होंने अपने तर्क दिए हैं। पहला है विज्ञान जैसे प्रयोग और पर्यवेक्षक संभव नहीं है। तो क्या होता है, कुछ लोग, कुछ विद्वान मानते हैं कि राजनीति विज्ञान में क्या है, विज्ञान जैसे प्रयोग और पर्यवेक्षण संभव नहीं है, यानी उसमें प्रयोग नहीं किए जा सकते या फिर उसकी जो एनालिसिस होती है वो पूरी तरीके से अच्छी तरीके से नहीं की जा सकती। कार्य कारण में सुनिश्चित संबंध का अभाव होता है, सर्वमान्य सिद्धांतों का अभाव, शुद्ध नाप तोल का अभाव, अध्ययन सामग्री की प्रकृति में अंतर और निश्चित व सत्य भविष्यवाणी का अभाव।
राजनीति विज्ञान के विज्ञान होने के पक्ष में तर्क, और कुछ विद्वान मानते हैं कि राज, ये राजनीति विज्ञान क्या है? विज्ञान है, और उन्होंने किस प्रकार अपने तर्क दिए हैं। तो विद्वान कहते हैं कि विज्ञान होने के पक्ष में कहते हैं कि क्रमबद्ध व्यवस्थित ज्ञान है। राजनीति विज्ञान क्या है? क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित ज्ञान है। दूसरा सर्वमान्य सिद्धांत, यानी सभी इसको मान सकते हैं क्योंकि ये सिद्ध करता है। कारण, कार्य कारण में पारस्परिक संबंध है, पर्यवेक्षण तथा प्रयोग संभव है और भविष्यवाणी की क्षमता होती है। यानी कि कोई अच्छा, अगर कोई जैसे एमएलए वगैरह कोई अच्छा काम करते हैं तो वो हमें संभावना हो जाती है, उसकी भविष्यवाणी की जा सकती है कि अगली बार भी वही आएगा। कैटलिन राजनीति विज्ञान का अर्थ विस्तार करते हुए कहते हैं कि इसे कला, दर्शन और विज्ञान तीनों मानते हैं। और जो कैटलिन नाम के जो विद्वान हैं वो राजनीति विज्ञान को कला, दर्शन और विज्ञान तीनों मानते हैं। राजनीति विज्ञान एक कला के रूप में, अब हम देखेंगे कि कुछ विद्वानों ने राजनीति विज्ञान को कला के रूप में किस प्रकार माना है। कला का अर्थ, कला वह ज्ञान है जो व्यक्ति के जीवन को सुंदर बनाता है। इस अर्थ में राजनीति विज्ञान भी एक कला है। यानी कला क्या होता है? ये व्यक्ति के जीवन को सुंदर बनाता है। आर्ट, कला यानी आर्ट। इस अर्थ में राजनीति विज्ञान भी एक कला है, एक आर्ट है, क्योंकि राजनीति विज्ञान विषय का ज्ञान मनुष्य को अच्छा नागरिक बनाता है। राजनीति विज्ञान अपनी प्रकृति से ही एक कला भी है, यानी अपने नेचर से ही एक आर्ट है। प्राचीन काल से ही बृहस्पति, मनु, शुक्र, कौटिल्य आदि भारतीय राज्यशास्त्रियों ने इसे शासन की एक कला के रूप में मान्यता दी है। यानी प्राचीन समय से क्या, जो प्राचीन समय के हमारे जो राजशास्त्री हैं उन्होंने इसे शासन की एक कला के रूप में मान्यता दी है। अब हम देखेंगे कि राजनीति विज्ञान के अध्ययन क्षेत्र और राजनीति विज्ञान के अध्ययन क्षेत्रों को भी दो भागों में बांटा है। पहला परंपरागत यानी कि व्यवहारवादी, दूसरा आधुनिक यानी कि उत्तर व्यवहारवादी। तो पहला परंपरागत दृष्टिकोण, मानव के राजनीतिक जीवन का अध्ययन किया, अध्ययन यानी राजनीतिक विज्ञान के अध्ययन क्षेत्र में परंपरागत दृष्टिकोण में क्या क्या किया जाता है? मानव के राजनीतिक जीवन का अध्ययन किया जाता है। दूसरा राज्य का अध्ययन किया जाता है। तीसरा सरकार का अध्ययन किया जाता है। चौथा स्थानीय एवं राष्ट्रीय समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। राजनीतिक विचारधाराओं का अध्ययन किया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय पक्ष का भी अध्ययन किया जाता है। राजनीतिक दलों व दबाव समूह का अध्ययन किया जाता है। राजनय एवं अंतर्राष्ट्रीय विधि का अध्ययन किया जाता है। तो बच्चों हम देखेंगे कि दबाव समूह क्या होता है। दबाव समूह क्या होता है? दबाव समूह होता है यह लोगों के विशेष हितों को बढ़ावा देने के लिए, मतलब जो विशेष हित होते हैं ना लोगों को, उनको बढ़ावा देने के लिए बनाया गया एक संगठन होता है जिसे हम क्या कहते हैं? दबाव समूह कहते हैं। जो सार्वजनिक हितों मतलब सार्वजनिक नीतियां बनाते हैं, यानी कि सभी के हित रखने वाली नीतियां बनाते हैं और कानून बनवाने के लिए सरकार पर क्या डालते हैं, ये लोग दबाव डालते हैं, इनको क्या कहते हैं? दबाव समूह कहते हैं। दूसरा दृष्टिकोण है आधुनिक दृष्टिकोण।
तो अध्ययन क्षेत्र के आधुनिक दृष्टिकोण में कौन कौन से अध्ययन क्षेत्रों को शामिल किया जाता है और कौन कौन से अध्ययन इसमें शामिल किए जाते हैं। तो अध्ययन क्षेत्र में निम्नलिखित विषय वस्तु को शामिल किया जाना चाहिए। मानव के राजनीतिक व्यवहार का अध्ययन, यानी कि मानव का, मानव किस प्रकार राजनीतिक राजनीति को लेता है या उसका व्यवहार राजनीति के प्रति कैसा है, तो राजनी, मानव के राजनीतिक व्यवहार का अध्ययन है, विभिन्न अवधारणाओं का अध्ययन है और सार्वजनिक समस्याओं के संदर्भ में संघर्ष व सहमति का अध्ययन है। अब हम देखेंगे आधुनिक राजनीति विज्ञान की अध्ययन पद्धति, पद्धतियां एवं विशेषताएं, कि जो आधुनिक जो राजनीति विज्ञान की जो अध्ययन पद्धतियां हैं उनमें उनकी, उनको पद्धतियां और उनकी विशेषताएं क्या-क्या हैं उनमें। तो ये एक मुक्त अध्ययन है, इसमें वैज्ञानिकता है, मूल्य मुक्तता है, यथार्थवादी अध्ययन है, ये व्यवहारवादी दृष्टिकोण भी इसमें शामिल है, मूल्य निरपेक्ष और वैज्ञानिक पद्धति, शोध एवं सिद्धांत में घनिष्ठ संबंध है, अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण है, एक मौलिक समाज विज्ञान के रूप में उदय। तो ये हमने देखी है आधुनिक राज, राजनीति विज्ञान की अध्ययन पद्धतियां एवं विशेषताएं। अब हम देखेंगे कि परंपरागत यानी कि हमारा जो व्यवहारवादी दृष्टिकोण है और आधुनिक दृष्टिकोण, जो आधुनिक राजनीति विज्ञान है, उसमें किस प्रकार अंतर है और किन-किन चीजों में ये अंतर है। तो संक्षेप में परंपरागत राजनीति विज्ञान एवं राजनीति आधुनिक राजनीति विज्ञान में मुख्य रूप से निम्नलिखित अंतर है। कौन कौन से परिभाषा परिभाषा संबंधी अंतर है? तो बच्चों हमने देखा कि दोनों की परिभाषा ने आ, मतलब अर्थों दोनों ही में दोनों ही परंपरागत और आधुनिक में ना अलग अलग विषय वस्तु को लिया गया। परिभाषा में उसमें राज्य को लिया गया है, इसमें मानवीय क्रियाओं को लिया गया है, उसमें सरकार को लिया गया है, इसमें अवधारणा को लिया गया है। तो इसकी परिभाषा में अंतर है दोनों की में। विशेष क्षेत्र संबंधी अर्थ है और उसके विशेष क्षेत्र संबंधी भी अंतर है, प्रकृति के संबंध में भी अंतर है, यानी इनका नेचर भी अलग है, अध्ययन पद्धतियों के संबंध में भी अंतर है, मूल्य के संबंध में भी अंतर है और उद्देश्यों के संबंध में भी अंतर है, यानी कि इनके उद्देश्य भी अलग अलग है। तो बच्चों इस वीडियो में पढ़ा हमने आपका अध्याय राजनीति विज्ञान परिभाषा प्रकृति और क्षेत्र। अगली वीडियो में मिलते हैं बच्चों अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.